नमस्ते बच्चों, आज हम लोग पढ़ेंगे बसंत भाग एक, कक्षा छः की हिंदी पाठ्य पुस्तक के अध्याय दो, बचपन। यह एक संस्मरण है। इस पाठ के लेखिका कृष्णा सोबती हैं। तो पहले हम लेखिका के बारे में जानते हैं। कृष्णा सोबती मुख्यतः हिंदी की आख्यायिका लेखिका थी। उन्हें 1980 में हिंद साहित्य अकादमी पुरस्कार तथा उन्नीस सौ छियानवे में साहित्य अकादमी अध्येतावृत्ति से सम्मानित किया गया था। अपनी बेलाग कथात्मक अभिव्यक्ति और सौष्ठवपूर्ण रचनात्मक के लिए जानी जाती हैं। उन्होंने हिंदी की कथा भाषा को विलक्षण ताजगी दी है। उनका जन्म 18 फरवरी 1925 गुजरात, जो अभी पाकिस्तान के हिस्से में है, वहाँ हुआ था। उनकी मृत्यु 25 जनवरी 2019 नई दिल्ली में हुई। शिक्षा एफसी महिला महाविद्यालय से हुई उनकी। जाने माने पुरस्कार में उन्हें साहित्य अकादमी पुरस्कार, जो उन्नीस सौ अस्सी में उन्हें प्राप्त हुआ, और इससे भी ज़्यादा पुरस्कार उन्होंने अपनी जीवन काल में उपलब्धियाँ के रूप में पाई हैं। पुरस्कार में ज्ञानपीठ पुरस्कार, साहित्य अकादमी पुरस्कार मुख्य हैं। अब हम पाठ के सारांश को जानते हैं। बचपन, यह लेखिका के बचपन का संस्मरण है जिनके बारे में उन्होंने लिखा है। तो अब हम पाठ के सारांश को जानते हैं। लेखिका कृष्णा सोबती दादी या नानी के उम्र की हैं। उनका उम्र अभी अत्यधिक हो चुका है। परिवार के लोग उन्हें जीजी कहते हैं। इस उम्र में वह अपने आप को बुजुर्ग महसूस करती हैं क्योंकि उनका जन्म पिछली शताब्दी में हुआ था। अपने बचपन के बारे में बताते हुए वह कहती हैं कि तब से अब तक उनके पहनावे में काफ़ी बदलाव आया है। पहले वे गहरे रंग के कपड़े पहनती थीं और अब हल्के रंग के। उन्होंने अपनी बचपन की कई फ्रॉक के बारे में बताया है जिनमें फ्रिल लगे होते थे। वह बालों में रिबन बांधती थीं। उन्हें अपनी ट्यूनिंग, मोजे और स्टॉकिंग भी याद है। बचपन में इतवार की सुबह उन्हें अपने मोजे धोने पड़ते थे और जूते पॉलिश करने होते थे।
नए जूते पहनने पर पैर में छालों से बचने के लिए जूतों में रुई लगाना होता था। हर शनिवार को बच्चों को ऑलिव ऑयल या कैस्टर ऑयल पिलाया जाता था, जिसकी गंध उन्हें बिल्कुल पसंद नहीं थी। लेखिका अपने बचपन की तुलना आज के समय से करते हुए कहती हैं कि तब रेडियो, टेलीविज़न या ग्रामोफोन नहीं हुआ करता था। तब से कुल्फ़ी, आइसक्रीम, कचौड़ी, समोसा, पैटीज और शरबत कोल्ड ड्रिंक में बदल गए हैं। बचपन में लेखिका भाई बहनों के संग शिमला माल में ब्राउन ब्रेड लाया करती थी। हफ़्ते में एक बार चॉकलेट खरीदने की छूट थी और सबसे ज़्यादा चॉकलेट इन्हीं के पास होते थे। लेखिका हमेशा रात में खाने के बाद बिस्तर में घुसकर चॉकलेट का मज़ा लेती थी। उन्हें शिमला के खट्टे मीठे फल और चेस्टनट भी याद आते हैं। चनाजोर गरम की पुड़िया तो आज भी दिखती है। छुटपन में शिमला रिज पर घोड़ों की सवारी में उन्हें बहुत मज़ा आता था। शाम में रंग बिरंगे गुब्बारे, जाखू का पहाड़ और चर्च की घाटियों की गूंज उन्हें आज भी याद है। शाम को रिज की रौनक और माल की दुकानों की चमक का अलग ही आकर्षण था। स्कैंडल पॉइंट के सामने की एक दुकान के शोरूम में शिमला कालका ट्रेन का मॉडल था, जो पिछली सदी की सबसे तेज गाड़ी थी। उस दुकान के बगल में आँखों के डॉक्टर की एक दुकान थी, जहाँ लेखिका को पहली बार चश्मा लगा था। अंग्रेज़ डॉक्टर ने कहा था, कुछ दिनों बाद ऐनक उतर जाएगी, पर ऐनक कभी नहीं उतरी। इसके लिए लेखिका अपने आप को ही दोष देती हैं। रात में टेबल लैंप के सामने काम करने का यह नतीजा था। उनके चचेरे भाई ने चश्मे को लेकर उन्हें चिढ़ाया भी था। आँख पर चश्मा लगाया ताकि सूझे दूर की, यह नहीं लड़की को मालूम सूरत बनी लंगूर की।
कहने का तात्पर्य यहाँ लेखिका अपने बचपन को याद करती हैं और लेखिका अपने बचपन के बारे में बताती हैं, जिसमें उनके चचेरे भाई चश्मे को लेकर उन्हें चिढ़ाया भी करते थे। क्या चिढ़ाते थे? आँख पर चश्मा लगाया ताकि सूझे दूर की। आँख पर चश्मा लगाया ताकि दूर तक उन्हें दिखाई दे। यह नहीं लड़की को मालूम सूरत बनी लंगूर की, अर्थात चश्मा लगाने के बाद उनका चेहरा लंगूर जैसा दिखता था, ऐसा वो चिढ़ाते थे। लेखिका खीझी और बाद में आईने के सामने चश्मा पहनकर और उतार कर देखती रही। उन्हें अच्छा लगा और मजाकिया भी। अब तो बिना चश्मे का उनका चेहरा खाली लगता है। लेखिका चश्मे के साथ टोपियाँ लगाना पसंद करती हैं। उनके पास कई रंगों की हिमाचल टोपियाँ जमा हैं। तो ये पाठ का सारांश था, जिसमें लेखिका ने अपने जीवन के मुख्य बिंदुओं को लिखा है, अपने जीवन के बचपन को बताया है कि उनका बचपन कैसे बीता है। अब हम शब्दार्थ की ओर चलते हैं। सयाना, इसका अर्थ है बड़ा। शताब्दी अर्थात सदी, सौ वर्षों की अवधि जो होती है उसे हम शताब्दी कहते हैं। दशक, दस वर्षों की अवधि। पोशाक, कपड़े, जीजी, दीदी। सयाना, बड़ा। महसूस करना, समझना, अनुभव करना, बदलाव, परिवर्तन, फ्रील, झालर। तो इस प्रकार यहाँ शब्दार्थ भी लिखा हुआ है। ड्यूटी लगना, काम मिलना, हफ्ता, सप्ताह, छुटपन, बचपन, मौका, अवसर। तो इस प्रकार सभी शब्दार्थ भी दिए हुए हैं। अब हम लोग प्रश्न उत्तर के प्रश्न अभ्यास की तरफ चलते हैं। इसमें पहला प्रश्न है संस्मरण से। प्रश्न अभ्यास संस्मरण से पहला प्रश्न है, उम्र बढ़ने के साथ साथ लेखिका में क्या क्या बदलाव हुए, पाठ से मालूम करके लिखो। तो इसका उत्तर यह है कि उम्र बढ़ने के साथ साथ लेखिका के पहनावे में अनेक बदलाव आए। पहले वे रंग बिरंगे कपड़े पहनती थीं, जैसे नीला, जामुनी, ग्रे, काला, चॉकलेटी, परंतु अब हल्के रंग पहनने लगी हैं। पहले वे फ्रॉक, निकर, वाकर, स्कर्ट, लहंगे, गरारे पहनती थीं, परंतु अब चूड़ीदार और घेरदार कुर्ते पहनने लगी हैं। पहनावे के साथ खाने में भी काफ़ी बदलाव आए हैं। दूसरा प्रश्न है, लेखिका बचपन में इतवार की सुबह क्या काम करती थीं? तो लेखिका बचपन में इतवार की सुबह अपने मोजे व स्टॉकिंग को धोने और अपने जूते को पॉलिश करने का काम करती थीं। तीसरा प्रश्न है कि तुम्हें बताऊंगी कि सारे समय और तुम्हारे समय में कितनी दूरी हो चुकी है।
यह कहकर लेखिका क्या क्या बताती हैं? यह कहकर लेखिका उनके और अभी के समय में अंतर स्पष्ट करती हैं। उस समय मनोरंजन का साधन ग्रामोफोन था, परंतु अब रेडियो और टेलीविज़न ने उसकी जगह ले ली। पहले की कुल्फी अब आइसक्रीम हो गई है, कचौड़ी समोसे की जगह अब पैटीज ने ले ली है। शहतूत और फालसे और खस खस के शरबत का स्थान कोका कोला और पेप्सी ने ले ली है। अगला प्रश्न है, पाठ से पता करके लिखो कि लेखिका के चश्मा लगाने पर उनके चचेरे भाई उन्हें क्या छेड़ते थे, उन्हें किस बातें से उन्हें छेड़ते थे। तो लेखिका ने पहली बार चश्मा लगाया था, इसलिए वे कुछ अजीब सी लग रही थीं। उन्हें खुद भी अटपटा सा लग रहा था, इस कारण उनके चचेरे भाई उन्हें छेड़ते थे, जो हम अभी आप लोगों को बताए हैं कि किस नाम से छेड़ते थे। अगला प्रश्न है, लेखिका बचपन में कौन कौन सी चीज़ें मज़ा लेकर खाती थीं, उनमें से प्रमुख फलों के नाम लिखें। तो उत्तर यह है कि लेखिका बचपन में चॉकलेट और चना जोड़ गरम और अनारदाने का चूर्ण मज़ा लेकर खाती थीं। रस भरी कसमल और काफल उन्हें उनके प्रिय फल थे। अब भाषा की बात, क्रियाओं से भी भाववाचक संज्ञा बनती हैं, जैसे मरना से मार, काटना से काट, हारना से हार, सीखना से सीख, पलटन से पलट और हड़पन से हड़प आदि भाववाचक संज्ञाएं बनी हैं। इसी प्रकार तुम भी इस संस्मरण से कुछ क्रियाओं को छांट कर लिखो और उनके भाववाचक संज्ञा बनाओ। तो यहाँ क्रिया है और भाववाचक संज्ञा भी बनाया गया है। पहला है चमकना, इसका होगा चमक। दूसरा है भागना, इसका होगा भाग। तीसरा है बदलना, इसका होगा बदल। उसके बाद है खरीदना, क्रिया है, इसकी भाववाचक संज्ञा होगी खरीद। ओढ़ना, इसकी भाववाचक संज्ञा होगी ओढ़। अब चलते हैं दो। संस्मरण में आए अंग्रेजी के शब्दों को छांट कर लिखो और उनके अर्थों को जानो। तो अंग्रेजी शब्द आप पुस्तक को पढ़ें, अपने कुछ यहाँ पे अंग्रेजी शब्द और उनके अर्थ दिए जा रहे हैं, उस पर अनेक प्रकार के और भी शब्द होंगे अंग्रेजी शब्द, जिन्हें आप पढ़ें और अपने अभ्यास पुस्तिका में लिखें और उनके अर्थों को भी लिखें। तो यहाँ कुछ दिए हुए हैं, उनको हम लोग देखते हैं। फ्रॉक, यह अंग्रेजी शब्द है जिसका अर्थ होता है हिंदी में लड़कियों के पहनने का घेरदार झबला। दूसरा है स्कर्ट, लड़कियों के पहनने का घेरदार घाघरा। चॉकलेटी, जिसका अर्थ होता है भूरा। लेमन कलर, नींबू जैसा रंग। ट्यूनिक, ढीला पोशाक। पॉलिश, जूते को चमकने के लिए, चमकाने के लिए। ऑलिव ऑयल, जैतून का तेल। कैस्टर ऑयल, रेड का तेल, रेड़ का तेल। ग्रामोफोन, गाना सुनने का यंत्र। टेलीविज़न, दूरदर्शन। आइसक्रीम, कुल्फी जैसी। पेटीज, कचौड़ी जैसी। ब्राउन ब्रेड, भूरे रंग का पाव। चेस्टनट, अखरोट का फल। फैन कन्फेक्शनरी काउंटर, मिठाई की दुकान का काउंटर। स्पीड, गति। तो इस प्रकार आप पाठ्य पुस्तक बचपन को पढ़ें, पाठ को पढ़ें और उसमें और भी अंग्रेजी शब्द आए हैं जिनको आप लिखें, उनके अर्थों को अपने अभ्यास पुस्तिका में लिखें। अगला प्रश्न है, अब तुम नीचे लिखे वाक्यों को पढ़ो और उनके सामने विशेषण के भेदों को लिख लिखो। तो पहला है, मुझे दो दर्जन केले चाहिए। दो दर्जन निश्चित संख्यावाचक विशेषण है, क्योंकि इसमें दो दर्जन निश्चित है कि हमें दो दर्जन ही चाहिए। दो किलो आम दे दो। दो किलो निश्चित परिमाणवाचक विशेषण है। कुछ बच्चे आ रहे हैं, कुछ अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण है, इसमें निश्चित नहीं है, एक आ रहे हैं, दो आ रहे हैं, पाँच आ रहे हैं, दस आ रहे हैं, इसमें निश्चित नहीं है कि कितने आ रहे हैं। अगला है, तुम्हारा सारा प्रयत्न बेकार रहा। तुम्हारा सार्वनामिक विशेषण है। सभी लोग हंस रहे हैं, सभी अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण है। तुम्हारा नाम बहुत सुंदर है, बहुत गुणवाचक विशेषण है। तो इस पाठ में विशेषण और संज्ञा शब्द आए हैं, जिन्हें हम अगले वीडियो में पढ़ेंगे, अगले खंड में उन्हें समझेंगे संज्ञा और विशेषण के बारे में। अगला प्रश्न है, कपड़ों में मेरी दिलचस्पियां मेरी मौसी जानती थीं। इस वाक्य में रेखांकित शब्द दिलचस्पियां और मौसी संज्ञाओं की विशेषता बता रहे हैं, इसलिए ये सर्वनामिक विशेषण है। सर्वनाम कभी-कभी विशेषण का भी काम करते हैं। पाठ में ऐसे पांच उदाहरण छांट कर लिखो। तो पहला है, मैं तुमसे कुछ इतनी बड़ी हूँ कि तुम्हारी दादी भी हो सकती हूँ, नानी भी।
बचपन में हमें अपने मोजे खुद धोने पड़ते थे। हम बच्चे इतवार की सुबह इसी में लगते। चौथा है कि कुछ एकदम लाल, कुछ गुलाबी, रस भरी कसमल। अगला है, मैंने अपने छोटे भाई का टोपा उठाकर सिर पर रखा। तो ये सर्वनामिक विशेषण के उदाहरण भी हैं यहाँ पे। तो इस प्रकार आप एक बार पाठ को पढ़ें, इसमें आए हुए शब्दों को, अंग्रेजी शब्दों को एवं उनके अर्थों को लिखें, प्रश्न उत्तर को अपने प्रश्न अभ्यास पुस्तिका में लिखें। धन्यवाद।